हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी। सीयूईटी के लिए भाई एडमिशन चालू हो गया है, मेरिट लिस्ट आ चुकी है, एडमिशन हम करने वाले हैं, लेकिन समस्या अभी भी है, बहुत सारी समस्या है कि क्या वो कॉलेज बहुत अच्छा है मेरे लिए या नहीं है। तो भाई ये चैनल सेगमेंट है हमारे Student Khabri का, जिसमें हम बात करते हैं कॉलेज और यूनिवर्सिटीज के ओवरव्यू की, ताकि आपको पता चले कि भाई वो कॉलेज जिसके लिए हमारा वो ड्रीम कॉलेज है और हम एडमिशन लेना चाहते हैं, क्या हमारे लिए सही होगा या नहीं होगा। तो सारी की सारी उसकी जानकारी उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी की या कॉलेज की आपको यही इसी चैनल पर मिलती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है भाई, दोस्तों में शेयर कर देना इस वीडियो को और चैनल सब्सक्राइब करना है, ताकि सीयूईटी की हर जानकारी आपको यही इसी प्लेटफॉर्म पर सबसे पहले मिल पाए। तो आज हम बात करने वाले हैं Shyama Prasad Mukherji Girls कॉलेज है ये, ठीक है, याद रखिएगा ये दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेज है। बहुत सारी गर्ल्स का ये ड्रीम कॉलेज है जो चाहती है कि भाई हमारा एडमिशन जो है इस shyama prasad mukherji एसपीएम बोलते हैं, है ना, एसपीएम कॉलेज में हो जाए, जो कि टॉपेस्ट कॉलेजेस में से एक है गर्ल्स का। टॉपेस्ट में मतलब ऐसा नहीं कि मिरांडा तो है ही टॉप गर्ल्स के लिए, लेकिन उनके बाद भैया यहाँ इसका नाम भी आता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। सबसे पहले तो हमें पता है कि भैया ये जो कॉलेज है ये बहुत ही रेनाउंड कॉलेज है, वुमेन कॉलेज, और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर आता है। इसकी लोकेशन पंजाबी बाग में है, न्यू दिल्ली में, ठीक है। और अगर यहाँ बात करी जाए तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, यहाँ पे ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर ये जो कॉलेज है एसपीएम कॉलेज, इसमें अंडर ग्रेजुएशन और post graduation UG and PG courses कराए जाते हैं, याद रखिएगा। इसके हाइलाइट्स में देखें अगर हम तो भैया ये स्टैब्लिश जो हुआ है वो 69 में, 1969 में ये इसको स्टैब्लिश करा गया है। एड्रेस की बात करें, Shyama Prasad Mukherjee college women, road number 57, Punjabi Bagh, new Delhi, India में ये सिचुएटेड है। और ये इनके ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर है जो कई बार उठाए नहीं जाते हैं, लगा लेना, लग जाएगा, वैसे ऐसी बात नहीं है। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से क्या है एफिलिएटेड है और ये यूजी एंड पीजी कोर्सेज कराते हैं। साथ ही साथ यहां अगर हम बात करें इनके कोर्सेज की फीस स्ट्रक्चर और उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, तो भैया ये बीएससी के दो कोर्सेज करा रहे हैं, बैचलर ऑफ साइंस के। इसके लिए जो फीस है भैया तीस हजार से लेके एक लाख रुपए तक की है, तीन साल का। याद रखिएगा ये फीस स्ट्रक्चर ऊपर नीचे होता रहता है, तो प्लीज इसको एक बार क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा, नहीं तो आप बोलोगे सर कुछ भी बता रहा हूं, है ना। ये चेंज होते रहते हैं बेटा, ये आपकी समस्या नहीं है, ये सबकी समस्या, मेरे को भी समस्या होती है इस चीज से कि यार मैं नहीं चाहता कि कोई गलत इंफॉर्मेशन बच्चों को मिले। और यहाँ पे जो एग्जाम है बीएससी के लिए आपको पता ही है कि भाई ट्वेल्थ में आपके एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट से एग्रीगेशन से ज्यादा होने चाहिए, और सीयूईटी यूजी का आपने एग्जाम दिया हो दो हज़ार बाईस का कट ऑफ आ चुके हैं, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि भाई क्या है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ठीक है। बीएड के दस एक कोर्सेज हैं यहाँ पे। बीएड जो बैचलर ऑफ एजुकेशन होता है, ये हालांकि बैचलर डिग्री के बाद ही हो पाता है, उसके लिए भैया चौंतीस हजार की कुछ फीस है दो साल की, है ना।
चेक कर लीजिए एक बार। और DUET Delhi university entrance test जो है इसके बेसिस पर आपको यहाँ एडमिशन दिया जाएगा। बीए, बीए के 40 कोर्सेज हैं बीए गर्ल्स के लिए, याद रखिएगा 40 प्रकार से बीए होता है, ऑनर्स से, सिंपल से, सारी चीजें। साढ़े सात हजार रुपए से लेके उनतीस तीस हजार रुपए तक की फीस है तीन साल की यहाँ पे अलग अलग कोर्सेज की, ठीक है। और इसमें ट्वेल्थ में एटलीस्ट फोर्टी परसेंट होना चाहिए, सीयूईटी यूजी का एग्जाम आपने दिया हो, उसके एंट्रेंस एग्जाम का जो आपका स्कोर है उसके बेसिस पर कट ऑफ बनेगा, कट ऑफ के बाद ही आपको यहाँ पर एडमिशन दिया जाएगा। हालांकि कट ऑफ की बात भी हम यहाँ कर लेंगे, क्या रहा प्रीवियस ईयर का कट ऑफ। बीकॉम की कोर्सेज हैं दो, उसके लिए बात करें तो उनतीस हजार से तीस हजार के बीच में तीन साल की फीस है, और सीयूईटी यूजी ट्वेल्थ पास फिफ्टी परसेंट, ठीक है, ये आपका रहेगा। बीएलएड, बीएलएड का एक ही कोर्स है और ये भैया अड़सठ से उनहत्तर लाख के आसपास, मतलब sixty eight to sixty nine लाख, हजार लाख बोल रहा हूँ, सॉरी हजार के आसपास चार साल का ये प्रोग्राम होता है, क्योंकि यहाँ पर बी एजुकेशन भी कराई जाती है, साथ में कंबाइंड कोर्सेज होता है ये, है ना। सीयूईटी के बेसिस पर ये आपको एग्जाम करना पड़ेगा, स्कोर इसके बेसिस पर ट्वेल्थ में भी आपके फिफ्टी परसेंट होने चाहिए मार्क्स, और सीयूईटी यूजी में आपने अच्छा स्कोर किया हो तो फिर मेरिट लिस्ट के बेसिस पर आपको ये यहाँ पर कोर्स अलॉट हो जाएगा। पीजी कोर्स अगर आप करना चाह रहे हैं, तीन कोर्सेज हैं एमए के, इसकी फी जो है दो साल में अठारह हजार रुपये के आसपास है, और यहाँ पर ग्रेजुएशन में चालीस से पचास प्रतिशत आपके मार्क्स होने चाहिए, साथ ही साथ यहाँ पर सीयूईटी का एग्जाम आपको देना होगा। हालांकि ये सीयूईटी पीजी हो गया है, याद रखिएगा। स्कॉलरशिप्स की बात कर लें तो बीआई ये जो कॉलेज है एसपीएम, बहुत इंपॉर्टेंट कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है गर्ल्स का, जिसमें ऑल इंडिया स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करी जाती है। साथ ही साथ श्री सुल्तान चंद्र मेमोरियल स्कॉलरशिप है जो बच्चों को दी जाती है, सुषमा गुप्ता मेमोरियल स्कॉलरशिप है जो प्रोवाइड की जाती है, और S M P, S M Puri, है ना, ये मेमोरियल स्कॉलरशिप है। ये बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं जो बच्चों को दी जाती है उनके एकेडमिक एक्सेलेंस को देख के, है ना। एकेडमिक एक्सेलेंस की बात करें, इसके अलावा यहाँ पर कैटेगरी वाइज कुछ बहुत सारी आपकी स्कॉलरशिप है। साथ ही साथ यहाँ पर जो बैकग्राउंड फाइनेंशियली जो कमजोर बैकग्राउंड के बच्चे हैं उनके लिए भी यहाँ पर स्कॉलरशिप प्रोवाइड करी जाती है, तो बिल्कुल बेझिझक होकर आप यहाँ पर पढ़ाई कर सकते हैं। क्विक फैक्ट्स की अगर बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं यहाँ पर। ये जो वुमेन कॉलेज है यहाँ पर, यहाँ पर आपको देखें तो आप non collegiate women education board, इस पर वीडियो डला है, अगर आप चाहें तो इसके भी एडमिशंस हो रहे हैं। यहाँ पे ये ऑपरेट करता है, उसका भी सेंटर है ये shyama prasad mukherji, मतलब जो बच्चियां कॉलेज नहीं जा सकती हैं तो डिस्टेंस लर्निंग का जो प्रोग्राम है उसके अंतर्गत यहाँ पर इसका सेंटर है ये, जिसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर वेलफेयर बोर्ड है, सोशल वेलफेयर बोर्ड है ना, इसके द्वारा भी अलग अलग कार्यक्रम करे जाते हैं। और बताएं तो एसपीएम कॉलेज जो है यहाँ पर अलग अलग कमिटीज हैं जो अलग अलग क्षेत्रों में कार्यरत हैं। क्षेत्रों में मतलब बच्चियों के उज्जवल भविष्य के लिए, जैसे एकेडमिक सुपरवाइजरी कमेटी जो भैया एकेडमिक्स को ध्यान में रखती है कमेटी। इसके अलावा एडमिशन कमेटी है जो एडमिशंस पे पूरा फोकस रखती है, देखती है कि कहीं गलतियां ना हो जाए। अलमनाई कमेटी है, इनके अलमनाइज हैं बहुत अच्छे अच्छे फील्ड में जो कार्यरत हैं। एंटी रैगिंग स्क्वाड कमेटी है, भैया रैगिंग बड़ी समस्या का विषय है जिसको कम करने के लिए ये कमेटी रहती है। एंटी स्मोकिंग कमेटी है जो भैया धूम्रपान निषेध, वैसे ही दिल्ली में क्या है कि थोड़ा सा प्रदूषण ज़्यादा है, थोड़ा सा नहीं है ज़्यादा ही है, है ना, उसके कारण भाई वैसे ही बिना जो स्मोक नहीं करते उनको भी स्मोक, ऐसा बोलते हैं कि आठ से दस स्मोक पर डे का आपको इतना खतरा हो जाता है इनहेल करने में ही, ठीक है, तो करने से तो ज़्यादा ही समस्या है। कैंटीन रिफ्रेशमेंट की कमेटी भी है यहाँ, सीबीसीएस कमेटी, इसके अलावा इंटरनल कंप्लेंट कमेटी भी है और क्लीनलीनेस कमेटी भी है जो भैया देखती है साफ सफाई के बारे में। तो ये बहुत सारी कमेटीज हैं जो यहाँ पर काम कर रही होती हैं। इसके अलावा यहाँ पर क्या है बेस्ट, इस कॉलेज में कौन सा कोर्स बेस्ट है, तो भैया अगर बात करी जाए तो बीएड कोर्स जो है दो साल का, ये एक कोर्स जो हमने डिस्कस किया था वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें छियासठ सीटें हैं केवल, है ना, और डीयूईटी के बेसिस पर यहाँ एग्जामिनेशन मतलब भैया बच्चों को ये ऑफर किया जाता है। बीए कोर्स जो है हमने कहा था कि 40 कोर्सेज हैं यहाँ पे और इसकी नौ सौ संतानवे सीटें हैं, मतलब हज़ार सीटों के आसपास ये सीटें हैं बीए कोर्सेज के लिए। सीयूईटी के बेसिस पर गर्ल्स को यहाँ पर एडमिशन दिया जाएगा उनके रिस्पेक्टिव कोर्स में। बीएससी तीन साल का प्रोग्राम होता है, दो कोर्सेज हैं जिसकी हमने बात करी थी, 117 सीटें हैं और सीयूईटी के बेसिस पर यहाँ एडमिशन आपको मिल जाने वाला है। बीकॉम के दो कोर्सेज हैं जिसमें दो सौ पैंसठ सीटें हैं और सीयूईटी के बेसिस पर ये एडमिशन होने वाले हैं। बीएलएड ये चार साल का प्रोग्राम है और तिरसठ सीटें हैं टोटल, है ना, सीयूईटी के बेसिस पर <clears throat> जहां ये आपको मिलने वाला है। एमए दो साल का प्रोग्राम है, तीन कोर्सेज हैं और पैंसठ सीटें हैं जिसमें डीयूईटी के माध्यम से ही एडमिशन लिए जाते हैं। एडमिशन प्रोसेस आपको पता है कि भैया अगर वो ऑनलाइन है, मतलब अगर क्या है तो ऑनलाइन ही, ठीक है, सो एडमिशन प्रोसेस ऑनलाइन ही है। उसके लिए आपको पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाके क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा, उसके बाद आपको जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे के सारे उसमें सबमिट करना होते हैं। और भैया आपके फोटो हो गए, सिग्नेचर हो गए, ये सारी चीज़ों को ढंग से देख लीजिएगा। जो भी फॉर्म फिल कर रहे हैं उसमें आपका नाम में मिस्टेक्स ना हो, स्पेलिंग मिस्टेक, क्योंकि ये हमेशा के लिए हो जाता है, है ना। आपको आपकी मेल आईडी रखना ही है और मेल आईडी ध्यान रखिएगा कि वो उस पर ही सारे कॉन्टैक्ट्स होते हैं। फ़ोन नंबर भी आपको अपना रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर देना जिस पे ही आप पूरे साल में जब तक पढ़ रहे हैं तब तक सारी इंपॉर्टेंट जानकारी उसके बाद भी आपको उसी नंबर पर मिलती है, तो वो नंबर भी आपका आपका ही होना चाहिए, गलत नंबर आप ना डालें। इसके अलावा फिर भैया आपको फ़ी पे करनी होती है। फ़ी पे करने के बाद आप क्या करेंगे, उस फॉर्म को प्रिंट कर लेंगे ताकि फ्यूचर में आपके यूज हो जाए। तो यही सारी प्रक्रिया है। हाँ, लेकिन अगर डीयूईटी है, है ना, अभी सीयूईटी है, सीयूईटी मतलब यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट हो गया। डीयूईटी होता है दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस टेस्ट, जैसे कुछ कुछ कोर्सेज जो ऑफर कर रहे हैं, एमए के कोर्सेज हो गए। तो इसमें क्या होता है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो आ, कर्मचारी हैं उनके लिए 50% सीटें आरक्षित होती हैं और बाकी के लिए क्या होता है, यहाँ पर डीयूईटी के माध्यम से जो भी टेस्ट है उसके बेसिस पर ही उनके रिजल्ट के आधार पर आपको एडमिशन दिया जाता है। तो ये सारी सारी प्रक्रियाएं हैं यहाँ जो ऑनलाइन माध्यम से ही कंडक्ट होती हैं, याद रखिएगा। ठीक है, एप्लीकेशन प्रोसेस हमने डिस्कस कर ही ली है कि कैसे क्या होनी है सारी। C U Samarth dot A C dot I N, इस पे जाके आपको ये सारा का सारा रजिस्ट्रेशन करना होता है, सारी चीज़ें हैं, है ना, जो हमने डिस्कस कर लिया था। प्रीवियसली क्या क्या इनके ट्रेंड रहे हैं कट ऑफ के इस कॉलेज के, तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी से हमारा कट ऑफ भी समझ में आएगा कि क्या, क्योंकि वही सेम कट ऑफ ही रहता है, आसपास ही रहता है। बीकॉम ऑनर्स के प्रोग्राम की अगर बात करी जाए तो फर्स्ट कट ऑफ 97 गया था लास्ट ईयर यहाँ पे, और फिर सेकंड कट ऑफ जो है 95.75, थर्ड कट ऑफ जो है 94.50 और स्पेशल कट ऑफ भी सेम ही रहा था 94.50। इसके अलावा फोर्थ कट ऑफ आया था 94, फिर फिफ्थ 93। सीट्स फुल हो गई थी इसलिए ये क्लोज हो गए थे, आगे स्पेशल ड्राइव में बची नहीं थी। बीए ऑनर्स अप्लाइड साइकोलॉजी में 97 था इनिशियल फर्स्ट कट ऑफ, फिर सेकंड 96.50, फिर थर्ड 96 और सीट फुलफिल हो जाने के कारण यहाँ पर ये आगे क्लोज हो गया था। बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स से करने वाले बच्चों के लिए फर्स्ट जो कट ऑफ था 97 था, सेकंड कट ऑफ 96.5 था और फिर यहाँ पर ये बढ़ गई थी सीटें, लेकिन हाँ फिफ्थ कट ऑफ में 94 और फिर क्लोज। ठीक है, बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के लिए 97 कट ऑफ था, सेकंड कट ऑफ 94.5 था, देन 93.5 थर्ड कट ऑफ हो गया था, फोर स्पेशल कट ऑफ 93.5 ही था, फोर्थ कट ऑफ यहाँ पर 92 हो गया था, उसके बाद सीट फुलफिल हो गई थी, क्लोज हो गया। <clears throat> बीए ऑनर्स इंग्लिश वाले जो बच्चे थे उनके लिए 95 कट ऑफ गया था first cut off, second cut off 94 था, थर्ड कट ऑफ भी 94 था और इसके बाद बी आई ये क्लोज हो गया था। लेकिन अगेन यहाँ पर फिफ्थ कट ऑफ 93.5 आया था और फिर स्पेशल ड्राइव में 93.25 और सेकेंड स्पेशल में 91 कट ऑफ गया था। तो इसी के आसपास आपके ये कट ऑफ रहने वाले हैं, बिल्कुल बेफिक्र रहिए। प्लेसमेंट्स की बात करें तो भैया आपको पता है कि अच्छे अच्छे कॉलेजेस में टीएनपी सेल होता है। टीएनपी बोले तो ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट सेल, और इसका काम क्या है, बच्चों को ट्रेनिंग प्रोवाइड कराना, इनको अलग-अलग सेशन कंडक्ट कराना और ऐसा इनको बनाना ताकि इनका प्लेसमेंट हो पाए फ्यूचर में, जो इनने एजुकेशन करी है उसका फायदा ये दूसरों को भी दे पाए और अपना भी भला कर पाए, यानी प्लेसमेंट हो, ये जॉब कर पाए। तो ये सारी की सारी के लिए ये दृढ़बद्ध है, कर्तव्य है इनका, और ये जो सेल है प्लेसमेंट सेल, ये बच्चों के लिए ये सारी चीज़ें अरेंज करवाता है अलग-अलग समय में, याद रखिएगा। ठीक है, तो टेक्निकल के लिए यहाँ पर अच्छा खासा स्कोप है, टेक्निकल बच्चे बहुत सारे टेक्निकल फील्ड में चले जाते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर कमर्शियल भी जो है बहुत सारे आपके रिक्रूटर्स हैं जो आते हैं। फैसिलिटीज़ की बात करें, यहाँ पे स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ हैं भैया जो कि हर कॉलेज में होती है, ऑब्वियस सी बात है यहाँ भी होगी। मल्टीपल स्पोर्ट्स ग्राउंड्स हैं।
कोचिंग भी यहाँ पर उपलब्ध है उन स्पोर्ट्स की, ठीक है। कॉलेज इवेंट्स की बात करें तो यहाँ पर बहुत ही बिजी कैलेंडर रहता है, एक से तीन महीने का इवेंट में, याद रखिएगा। तो बहुत सारे इवेंट्स होते हैं। फूड की बात करें तो भैया खाना तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बिना उसके कुछ नहीं होता है ना। फूडी लोग सभी हैं वैसे तो, ठीक है। सो मैस है, कुकिंग अरेंजमेंट्स भी है यहाँ पर, hygienic variety of foods, good quality taste और ये सारी चीजें जो लोगों को चाहिए भाई वही तो है, लिखा है। बाकी जाके मैंने देखा नहीं, गर्ल्स कॉलेज है तो आइडिया भी नहीं है, लेकिन हाँ रिव्यूज अच्छे हैं, बहुत खराब नहीं है बच्चों के, ठीक है। अटेंडेंस पॉलिसी इंपॉर्टेंट है भैया कि यहाँ पर समस्या हो जाती है अटेंडेंस, मतलब आपने बंक ज्यादा मारा तो दिक्कत हो जाती है ना। कंप्लीट करना है अटेंडेंस जो पॉलिसी है उसको 70 टू 75% आपकी अटेंडेंस होनी चाहिए मिनिमम, नहीं तो आप पर पेनाल्टी लग जाती है। ड्रेस कोड की बात करें तो नहीं भैया, कोई ड्रेस कोड नहीं है यहाँ, आप जो चाहे वो पहन सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ एडिशनल एक्सपेंसेस की बात करें तो बुक्स, अलग ही लाइब्रेरी है, ठीक है। Consequences of rules violation, rule breakers let off with a warning. भाई अगर आप रूल तोड़ते हैं कोई तो आपको क्या है, वार्निंग तो दी जाएगी, लेकिन एक दो वार्निंग के बाद फिर सख्त कार्रवाई भी करी जाएगी। Outside movement of girl student not at all restricted, restricted नहीं है, आप जा सकते हो बाहर, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई बाहर ही रह रहो, है ना। क्लासेस वगैरह रहो, अटेंडेंस पॉलिसी करो, सारी चीजें अच्छे से करो तो कोई समस्या नहीं है, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी यहाँ पर क्या थी भैया, फैसिलिटी थी। अब बात फैकल्टी की कर लेते हैं तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रिंसिपल महोदया जो है वो साधना शर्मा जी हैं, साथ ही साथ यहाँ पर डॉक्टर देवकी हांडा जी हैं जो एसोसिएट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी की। इसके अलावा doctor S B Dilwar professor हैं डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश के, इनकी qualification M A M Phil P H D की है। मिस नीरजा धवन भी हैं यहाँ पर प्रोफेसर जो डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस की हैं। डॉक्टर सुभा परमार ये प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री की। और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी फैकल्टीज है जिनकी जानकारी के लिए आप जा सकते हैं कहाँ पर, वेबसाइट पर। कौन सी वेबसाइट पर, ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि क्या है, D S P M U Ranchi dot A C dot I N, ठीक है। तो इस पे जाके आप चेक कर सकते हैं। और इसी के साथ भैया ये जो shyama prasad mukherji girls college है भैया, इसकी हमने पूरी बात कर ली। अब भी डाउट बचा है दिमाग में तो कमेंट करके बता दीजिए कि क्या समस्या है, उसको हम रिजॉल्व कर देंगे। और दोस्तों में शेयर जरूर करना है ताकि उनका भला हो जाए। चैनल भी सब्सक्राइब करना है ताकि आपको सारी खबर यही मिल पाए सीयूईटी से रिलेटेड और आपके डाउट्स भी रिजॉल्व यहीं कर पाए हम। तो मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.